नमस्कार दोस्तों पैफेर रंजय में आप सब एका स्वागत है आज हम बनाएंगे कटोडी रगडी तो आएए शुरू करते हैं दो कप मैदा लिए हैं एक कप तेल है यह सोडा है और यह कलर ले लिए हैं तो सबसे पहले हम इसमें एक चमच बेकिंग सोडा डालेंगे एक चमच बेकिंग सोडा इसमें मिला दिये हैं अब इसमें हम दीरे-दीरे करके तेल को मिलाते हैं उतना इसमें तेल डालिए जिसमें की यह मुठली बन जाए तभी यह फास्ता कटोडी बनेंगे इस तरीके से मुठली बन जाना चाहिए इसमें और डालते हैं थोड़े से इसमें हम थोड़ा थोड़ा फानी डालके इसमें हम तोड़ा थोड़ा फानी डालके इसका आटा लगा लगा लेंगे आटा ने जादा कड़ा ने जादा गीला प्लीव तोड़ा आटा लगा के असे में कलर दे दिये ने पीला दे दिये हैं एक में ग्रिन दे दिये हैं एक में रेड़ दे देते हैं थोड़ा सा यहां पेल डालते हैं इसको लाल कलर डालते हैं इसको कलरफुल कटोई सुन्दर लगता है लखे सब चिकन से हम लोईया बना लेते हैं उसके बाद बिलते हैं कलर देने से अच्छा लगता है देखने में इसके फिर फोग से सब जगर इसको ताकि फूले नहीं यह कटोड़ी लिया है इसको कटोड़ी पढ़ा है जो इसके अंदर है उसको कट करके निकाल देते हैं कटोड़ी में लगा दिये हैं अब इसको हम गरम तेर में डाल देते हैं देखते हैं कि तेल गरम हुआ है यह नहीं तेल गरम है इसको इस तरीके से डाल देते हैं वोगा उसके ले लोगए उसाव्टता देत PER की करूंपो में बड़ता है में चड़ता है इसको क्या रूंपोस्वा में वोगा ईसका ददLike का दूंपोस्व meioघड़ा की करूंपता है क्ä। झाल कहो है कर दोढ दोन कि पेघ़ता है गऴता है कर दो प्रेप्ट नड़े कर दो दो प्रेप्ट है नहीं है। इस तरीपे से हमें निटाते रहते हैं यह देखें कटोडी बनके तयार हो गया है इसी तरह और चार कटोडी बना लेते हैं देखें कटोडी बनके तयार हो गया है अब इसको हम सजाते हैं रबरी कटोडी बनके तयार हो गया है और यह कलरफुल में बनाए है देखने में भी बहुत अच्छा लगता है आप भी अपने घर में आये हुए महमान को इसी तरह सर्व कीजिए अगर यह मेरा वीडियो आपको पसंद आया होगा तो आप लाइक करें सब्सक्राइब करें से कि अफच्छा भूली खशे हुए एक करें अछैब करें ऑाईब कारा झाया करें से वीडियोचे ही अदड़ में जेकल डूली करें से अर चलवा